Hey everyone, welcome to Raj Economics and Commerce classes. मैं हूं नीरज कुमार और आज मैं आ गया हूं आपके पास top MCQs on statistics for economics. ठीक है, आपको पता है मैक्रो का मैंने top economics top economics MCQs on macro economics upload कर दिया, मैथमेटिकल economics पे किया हूं। ठीक है, statistics का कर रहा हूं, है ना। टारगेट हमारा UGC-NET 2024 है। ध्यान रखिएगा, कल 18 जून है, कल एग्जाम है, तो आज ये वीडियो हो सकता है आपके लिए काफी बूस्ट का काम करेगा। बाकी जो मेरा वीडियो है ये जून के लिए भी है, दिसंबर जो 2024 में होगा उसके लिए भी है। ठीक है, अन्यथा आप समझने के लिए टॉपिक क्वेश्चन समझने के लिए आप कभी भी वीडियो देख सकते हो। क्लियर है? तो चलिए क्वेश्चन नंबर वन है, कहता है suppose the two regression coefficient are B Y X and B X Y. देखिए दो रिग्रेशन कोफिशिएंट है, क्या है? बी वाई एक्स और बी एक्स वाई है, मतलब regression coefficient Y on X, regression coefficient X on Y. ठीक है ना। तो कुछ यहां पे दिए हुए हैं ऑप्शन में हमारे पास, R square equals root under sorry R square equal B Y X into B X Y. देखिए ध्यान रखिएगा, आर का फॉर्मूला होता है दोनों रिग्रेशन कोफिशिएंट का ज्योमेट्रिक मीन, मतलब B Y X into B X Y का रूट। ठीक है, तो इसको हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं, R square equals B Y X into B X Y. ठीक है ना, तो पहला ऑप्शन सही है हमारा। दूसरा क्या है, आर इक्वल्स जो है plus minus root under Y X into B X Y, बिल्कुल ये भी सही है, यही फॉर्मूला तो है हमारा। दूसरा है आर बराबर B Y X into B X Y, नहीं नहीं ये गलत हो गया, आर स्क्वायर बराबर होता है, तो ये ऑप्शन गलत है। आर बराबर B square Y X B square X Y, नहीं ये भी गलत ऑप्शन है। तो क्या होगा, both one and two are correct. ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, इजी है ये हमारा। Next, the area between minus three plus three under standard normal curve. देखिए जो नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन का कर्व होता है, है ना, बेल शेप का, ये हमारा मीन है। ठीक है, मीन, ये मीन वैल्यू हमारा है, राइट। यहाँ पे मीन वैल्यू है, राइट, ये एक्स है हमारा, इसमें मीन वैल्यू, राइट। कहता है अगर हम लोग mean plus three standard deviation, इधर mean minus three standard deviation है ना, ये मीन म्यू लिख देते हैं यहाँ पे, ये पॉपुलेशन को दिखा रहा है, पॉपुलेशन मीन है। तो ये कहता है ये कितना परसेंट एरिया कवर करता है। तो देखिए नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन से डायरेक्ट दिया हुआ है कि स्टैंडर्ड नॉर्मल कर्व जो है, है ना, वो क्या होगा, 0.9973 एरिया कवर करता है, मतलब 99.73% एरिया कवर करता है। ठीक है, ध्यान रखिएगा, मीन के जगह पर जो ये कर्व होता है ये कनकेव होता है, जबकि, अ, जो हमारा यहाँ ये वाला एरिया है ये पूरा एरिया कवर कर देता है, पूरा एरिया खत्म हो जाता है हमारा, ठीक है, लगभग पूरा एरिया ही कवर कर लेता है ये, ठीक है, इसीलिए 99.73 कहा गया है, ठीक है, याद रख लीजिएगा ये। अ, ये दूसरा जो है ना ये हमारा है, अ, ये है mean plus minus two standard deviation का है ये, ठीक है, अ, मतलब 0.9 या फिर 95% बोले हम लोग, है ना। फिर 0.68 जो ये है mean plus minus standard deviation है ये, ठीक है। 1 तो हो गया टोटल एरिया, जो टोटल एरिया हमारा पूरा का पूरा एरिया जो 1 होता है, ठीक है। तो यहाँ माइनस थ्री प्लस थ्री बोला था तो आंसर हमारा 0.9973 होगा, ठीक है ना। क्वेश्चन 3 है कोफिशिएंट ऑफ वेरिएशन इज, देखिए कोफिशिएंट ऑफ वेरिएशन होता है standard deviation upon mean into 100, ठीक है। पहला आंसर गलत हो गया, दूसरा ये भी गलत हो गया, तीसरा देखिए तीसरा इसको लिख सकते हैं ना 100 इंटू स्टैंडर्ड डेविएशन ऊपर चला जाएगा, मल्टीप्लाई कर देंगे तो नीचे मीन आ गया, तो यही हमारा ऑप्शन है, सी नंबर सही है, ठीक है। चलिए कहता है गिवन द टू रिग्रेशन, दो रिग्रेशन लाइन है, ये वाई ऑन एक्स है, पहला कौन है वाई ऑन एक्स है, दूसरा है एक्स ऑन वाई, राइट, कोई दिक्कत नहीं है। कहता है, अ, यहाँ पे कोफिशिएंट ऑफ कोरिलेशन निकालिए, तो देखिए ये हमारा यहाँ पे y ऑन एक्स है तो बी वाई एक्स का वैल्यू जो है हमारा, ये वाला बी वाई एक्स का वैल्यू है, ठीक है, वो 0.4 हो गया, और ये बी एक्स वाई जो हमारा है एक्स ऑन वाई में बी, बी एक्स वाई होता है यहाँ पे वाई के पहले कितना 0.9 है। कोरिलेशन का फॉर्मूला क्या होता है, दोनों का मल्टीप्लाई जी और रूट, 0.4 इंटू 0.9, ठीक है, कितना होगा रूट अंडर 0.36, मतलब 0.6, ठीक है, हो गया। अब ना एक बार एक सवाल लोगों के मन में ये भी आता है कि सर ऐसा क्यों, अगर y बराबर लिखा हुआ है 4 प्लस 0.4 एक्स, तो हम लोग इसको ऐसे भी लिख सकते हैं ना, x बराबर 4 माइनस जीरो पॉइंट, अ, फोर, सॉरी लिख सकते हैं जी 4 माइनस वाई बाय 0.4 डिवाइड में नीचे भी 0.4, ऐसा लिख सकता है कि नहीं, मतलब x बराबर, अ, चालीस दस, दस बचेगा माइनस टू पॉइंट फाइव वाई हो गया, ऐसे भी लिख सकता है, लिख सकते हैं ना, बिल्कुल लिख सकते हैं। और जो हमारा एक्स ऑन वाई है माइनस टू प्लस जीरो पॉइंट नाइन वाई, इसको हम लोग ऐसे भी कर सकते हैं ना, y बराबर क्या होगा, y बराबर, अ, हमारा हो गया x बराबर इधर ना, देखो ये x है फोर, अच्छा यहाँ प्लस होगा, प्लस का साइन होगा यहाँ पे, थोड़ा मैंने गलत लिखा है, यहाँ माइनस होगा, यहाँ प्लस होगा, ठीक है, माइनस टेन प्लस इतना, ठीक है। तो y बराबर क्या हो जाएगा यहाँ पे, माइनस उधर से टू प्लस एक्स डिवाइड में जीरो पॉइंट नाइन, यहाँ पर भी जीरो पॉइंट नाइन, ठीक है। मतलब अगर इसको लिखा जाए टू ट्वेंटी बाई नाइन लिख दीजिए प्लस, अ, दस बटा नौ लिख दीजिए इंटू एक्स, ठीक है। तो देखो यहाँ पर भी ना अगर ध्यान से देखा जाए तो क्या होगा, कोरिलेशन बराबर हम लोग यही इसको गुना करके रूट डालेंगे, two point five into ten by nine root, मतलब पच्चीस बाय दस गुने दस बटा नौ, ठीक है। इसका वैल्यू अगर यहां से निकालेंगे ना तो एक से ज्यादा आ जाएगा, ठीक है। तो कोरिलेशन का वैल्यू एक से ज्यादा नहीं होता है, प्लस वन माइनस वन के बीच में होगा, ठीक है। तो जब ऐसे इक्वेशन दिया रहेगा पहले तो ऐसा ही मान लेना, मान लीजिए यहां से बी वाई एक्स निकाले, यहां से बी एक्स वाई निकाला मैंने, मल्टीप्लाई करके निकाला, अगर प्लस वन माइनस वन के बीच में आ गया तो वही आंसर है, और नहीं आएगा ना तो इसको इस तरह से कन्वर्ट करके देख लीजिएगा, ठीक है। और अगर यहां से प्लस माइनस वन के बीच में आता तो ये आंसर होता है, ठीक है। बट यहाँ पे ऐसा नहीं हो रहा है, यहीं पे सेटिस्फाई करके जीरो पॉइंट सिक्स हमारा आंसर होगा, ठीक है। चलिए कहता है in case three is added to each of the value one four twenty fifteen ten the median. देखो एक होता है change in origin, change in origin और चेंज इन स्केल, ठीक है ना। देखिए कहा जाता है ना, अगर सारे ही टर्म में इक्वल नंबर प्लस या माइनस किया जाए तो उसको बोलते हैं चेंज इन ओरिजिन, और अगर सारे ही नंबर में इक्वल नंबर मल्टीप्लाई या डिवाइड किया जाए तो उसको बोलते हैं चेंज इन स्केल। यहाँ पे क्या बोला, ऐड किया जाए, मतलब चेंज इन ओरिजिन की बात कर रहा है, ठीक है ना। तो देखिए यहाँ पे कहता ये है ना कि अगर थ्री ऐड किया जाए वन में, फोर में, ट्वेंटी में, पंद्रह में, दस में, तो चेंज इन ओरिजिन क्या होगा। देखिए इसका मीन क्या, मीडियन क्या होगा अभी देख लेते हैं। पहले पहले अरेंज करेंगे असेंडिंग ऑर्डर में, one four ten fifteen twenty, median बराबर क्या हो जाएगा, पांच एक छह by two term, third term आएगा, थर्ड टर्म दस हो गया हमारा मीडियन। अब सब में अगर तीन तीन ऐड हो जाए तो वन का हो जाएगा फोर, फोर का हो जाएगा सेवन, ट्वेंटी, और फिर टेन का हो जाएगा थर्टीन, फिफ्टीन का हो जाएगा एटीन, ट्वेंटी का होगा ट्वेंटी थ्री। तो मीडियन बराबर क्या होगा, फिर से वही six by two term, तो थर्ड टर्म कितना है हमारा, थर्ड टर्म हमारा कितना है थर्टीन।
कितना है? थर्टीन, ठीक है। मतलब क्या देखा हमने यहाँ पर कि जब हम लोग सारे ही टर्म में, है ना, कोई नंबर ऐड कर रहे हैं तो हमारा मीडियन का वैल्यू भी उतना के बराबर बदल जा रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर पहले दस था, राइट, अब कितना हो गया? थर्टीन हो गया, तो बिकम्स थर्टीन, ठीक है ना। चलिए, formula to calculate Paasche's index number, pass, Paasche, Laspeyres, Fisher, ये तीन इंपॉर्टेंट है। पासेज का फॉर्मूला, लेस्पीरे का फॉर्मूला होता है sigma P N Q, Q naught by sigma P naught Q naught into hundred. यहाँ एन का मतलब है करंट ईयर, ये लेस्पीरे का है, ठीक है। पासेज का इंडेक्स नंबर जो हमारा है वो क्या है? Sigma P N Q N by sigma P naught Q N into hundred, ठीक है। क्या होगा हमारा आंसर? कहीं दिया हुआ है? बिल्कुल ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ है, ठीक है। चलिए, कहता है two dice are thrown simultaneously, एक साथ दो डाइस को फेंका गया, प्रोबेबिलिटी ऑफ टोटल आउटकम फोर, तो फोर आने का क्या चांसेस है? अगर पहला में वन दूसरा में थ्री आ जाए तब चार हो रहा है, पहला में दो दूसरा में दो आ रहा है तब चार हो रहा है, पहला में तीन दूसरा में एक आ रहा है तब चार हो रहा है, ठीक है। बाकी और तो कोई चांस नहीं है, ठीक है। और दो डाइस है तो नंबर ऑफ सैंपल स्पेस हो जाएगा छह का पावर दो मतलब छत्तीस, तो ये कितना हुआ टर्म एक दो तीन, तो तीन बटा छत्तीस हमारा आंसर होगा, मतलब तीन बटा छत्तीस कितना हो गया वन बाय बारह, ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। Next, for a two variable regression model, है ना, वाई और एक्स है, Y dependent X independent, let 0.76, 0.76 जो है कोएफिशिएंट ऑफ डिटर्मिनेशन, ये आर स्क्वायर है। इसका मतलब क्या हुआ, मतलब एक्सप्लेन्ड वेरिएशन इन वाई दिया हुआ है कितना 0.76, मतलब 76% वेरिएशन जो है एक्सप्लेन्ड है, ठीक है। तो इसका मतलब 24% of variation of dependent variable y is not explained by the independent x। हाँ बिल्कुल सही है, 76% वेरिएशन इन डिपेंडेंट वेरिएबल जो इट इज एक्सप्लेन्ड, मतलब 24 एक्सप्लेन्ड नहीं है। जब कोरिलेशन कोएफिशिएंट बिटवीन इतना इतना नहीं, इसका तो रूट हो जाएगा, मीन गलत है, गलत है, ऑप्शन नंबर ए हमारा करेक्ट आंसर है, ठीक है। याद रखिएगा आर स्क्वायर बराबर कोएफिशिएंट डिटर्मिनेशन बराबर explained sum of square by total sum of square होता है, मतलब परसेंटेज विच इज एक्सप्लेन्ड है ना बाय एक्स, ठीक है। चलिए।
If a card is chosen from a standard pack of card, what is the probability of getting a 3 or a 7? देखिए एक प्लेइंग कार्ड में नंबर ऑफ 3 कार्ड जो होता है वो 4 होता है, नंबर ऑफ 7 होता है जो वो क्या होता है 7 होता है, ठीक है। तो कह रहा है 3 आए या 7 आए, क्या होगा? तो probability of coming 3 will be 4 by 52 card होता है। वैसे प्रोबेबिलिटी ऑफ 7 जो होगा वो क्या होगा, से-, अ, ये भी 4 होता है ना, हाँ, 4 बाय 52, दोनों ही म्यूचुअली एक्सक्लूसिव है, दोनों में कोई कॉमन चीज नहीं है। तो 3 और 7 का फॉर्मूला क्या हो जाएगा, probability of 3 plus probability of 7, that is 4 by 52 plus four, sorry, 4 by 52 plus 4 by 52, मतलब 1 बाय तेरह प्लस 1 बाय तेरह, वन बाय, अ, दो बाय तेरह हो जाएगा, टू बाय थर्टीन, हाँ, अ, फोर बाय फिफ्टी टू दिया है, वन बाय ट्वेंटी सिक्स दिया है, चार पचास आठ बटा बावन आठ। अच्छा, इसको डायरेक्टली हम लोग एट बाय फिफ्टी टू भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो वही रहने, यही आंसर ऑप्शन दिया हुआ है, मैं पूरा सिंप्लीफाई करके टू बाय थर्टीन भी रहेगा, आंसर हो गया इसी को, मतलब आठ बाय फिफ्टी टू भी होगा, ठीक है। तो आंसर सी है, राइट। नेक्स्ट है regression slope coefficient of equation y is independent of change in origin but not in scale. Option number A ही करेक्ट होगा। जो रिग्रेशन कोएफिशिएंट स्लोप, जो कोएफिशिएंट होता है ना, वो ओरिजिन से इंडिपेंडेंट होता है, मतलब उसमें, मतलब सभी डेटा में कुछ चीजें सेम नंबर ऐड कर दिया जाए, सब्ट्रैक्ट कर दिया जाए, उससे इंडिपेंडेंट रहेगा, लेकिन मल्टीप्लाई कर दिया जाए तो अफेक्ट होता है, ठीक है। तो ओरिजिन से इंडिपेंडेंट रहेगा बट स्केल से नहीं, ठीक है। Correlation coefficient is the of two regression coefficient, मैंने बताया था ना कोरिलेशन कोएफिशिएंट जो होता है वो क्या होता है, B X Y into B Y X, इसका रूट है ना, मतलब ये geometric mean of two regression coefficient है, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए क्लियर। चलिए नेक्स्ट है, in a two variable regression model the correlation coefficient between dependent and independent variable is 0.8। Correlation coefficient कितना है, 0.8 है। What is the percentage of variable variation in dependent variable explained by the independent variable? इसके लिए हम लोग आर स्क्वायर चाहिए। आर स्क्वायर बताता है कि डिपेंडेंट वेरिएबल में जो वेरिएशन है it is explained by independent variable. तो आर स्क्वायर कितना होगा, 0.64 होगा, मतलब कि 64% होगा, ठीक है। तो क्या होगा, what is the percentage of variation dependent variable explained by the independent variable, तो 64%, ठीक है ना। चलिए If x is a random variable with probability P I then expectation of x, देखिए एक्सपेक्टेशन ऑफ x का फॉर्मूला होता है sigma probability P I into random X I by sigma probability का सम, ठीक है। और हमको पता है कि प्रोबेबिलिटी का सम जो होता है रैंडम वेरिएबल का होता है वन, तो sigma P I X I by one equal sigma P I X I, ठीक है। आंसर होगा option number B, this is the correct answer, ठीक है। चलिए two regression equation Y on X and X on Y, देखो फिर से वही क्वेश्चन आ गया, अभी मैंने बताया भी था। For what value of X the predicted value Y is twenty, देखो y का वैल्यू क्या होगा अगर x का वैल्यू हमारा क्या है, आ, मतलब सॉरी यहां पे कहता है for what value of x, x का वैल्यू क्या होगा अगर y का वैल्यू ट्वेंटी है, ठीक है ना। For what value of x predicted value of y is twenty, ठीक है ना। तो प्रिडिक्टेड वैल्यू ऑफ y का मतलब y एस्टिमेट किया गया है तो वो क्या है, minus twenty plus zero point five x, ठीक है ना। ये है, इसको मतलब बोलते हैं regression equation y on x, है ना। तो कहता है x का किस वैल्यू पे ये जो प्रिडिक्टेड वैल्यू है वो ट्वेंटी आए, मतलब यहाँ पे ट्वेंटी पुट कर देते हैं, minus twenty plus zero point five x, क्या होगा ट्वेंटी इधर आ जाएगा तो forty equals zero point five x, x बराबर क्या हो जाएगा फोर्टी बाय जीरो पॉइंट फाइव, तो चार सौ बाय पांच कितना होगा अस्सी, यस एक्स का वैल्यू कितना होगा अस्सी होगा, ठीक है। This is the correct answer. हाँ क्या हो गया, हमारे पास दिया हुआ है for what value of x the predicted y is twenty, x का कितना वैल्यू के लिए जो प्रिडिक्टेड वैल्यू ऑफ y है वो होना चाहिए कितना, अच्छा यहाँ बारह लिखा हुआ मैंने बीस लिखा है, y बराबर ट्वेल्व है, है ना, माइनस ट्वेल्व है, ठीक है। चलिए कोई नहीं, हो जाता है mistake. Minus twelve minus twelve इधर हो गया थर्टी टू बराबर जीरो पॉइंट फाइव एक्स, ठीक है। एक्स बराबर thirty two by zero point five मतलब तीन सौ बीस बाय पाँच डिवाइड करें तो छः बजे तीस चौसठ, sixty four, option number C, this is the correct answer. Clear है? चलिए कहता है the overall significance of estimated multi, multiple regression model is tested by using. देखिए ये एफ टेस्ट के द्वारा टेस्ट होता है। अगर कंप्लीट इकोनोमेट्रिक्स का मैंने वीडियो डाला था कुछ दिन पहले, अगर वो वीडियो नहीं देखें देख लीजिएगा, उसे मैंने बताया भी था कि अगर ओवर मल्टीपल कोरिलेशन में ओवरऑल सिग्निफिकेंस टेस्ट करना है तो वो explain sum of square by degree of freedom whole divided by residual sum of square by degree of freedom होता है, ठीक है ना, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए, for testing of mean if is is unknown which of the following test is normally applied. देखिए अगर ये नोन हो ना तो जनरली जेड टेस्ट हम लोग अप्लाई करते हैं, ठीक है। अगर ये अननोन हो तो टी टेस्ट हम लोग अप्लाई करते हैं। क्लियर? चलिए, कहता है given the following data, number of observation दिया हुआ है कितना, हंड्रेड, वेरिएंस निकालना है। देखिए सबसे पहले आपको पता होगा कोफिशिएंट ऑफ वेरिएशन का फॉर्मूला होता है standard deviation by mean into hundred, ठीक है। ट्वेंटी परसेंट है मतलब zero point two coefficient of variation, standard deviation हमें पता नहीं, मीन है चार सौ पचास इंटू हंड्रेड, ठीक है। क्या हो जाएगा, क्रॉस मल्टीप्लाई कर दे तो आ, हो गया नब्बे, नाइन्टी बचेगा, नाइन्टी बराबर स्टैंडर्ड डेविएशन, ठीक है, इंटू हंड्रेड मतलब बटा हंड्रेड कर देंगे तो ये हो जाएगा स्टैंडर्ड डेविएशन इक्वल्स जीरो पॉइंट नाइन, ठीक है। हाँ, जीरो पॉइंट नाइन है, वेरिएंस हो जाएगा, स्क्वायर कर देंगे तो जीरो पॉइंट एट वन, यहाँ पे एट्टी वन बोल रहा है आंसर, ठीक है। ये कैसे यहाँ पे कोफिशिएंट ऑफ वेरिएशन, देखिए बेसिकली अभी मैंने जो फॉर्मूला एक क्वेश्चन अभी करवाया था वहां पे मैंने क्लियर भी किया था ना, देखिए क्वेश्चन, हाँ ये है ना, ये होता है ना कोफिशिएंट ऑफ वेरिएशन का फॉर्मूला, यही तो क्लियर था ये चीज, ठीक है। हंड्रेड मल्टीप्लाई होगा ही होगा कोफिशिएंट ऑफ वेरिएशन में, तो और यहाँ पे कहता है, यहाँ पे आंसर जो आंसर दिया है हमारा, ये मानते हुए सौ नहीं मान, सौ नहीं लिया है, नहीं सौ तो लिया हुआ है, सौ तो लिया है, कहाँ मिस्टेक हो रहा है, नाइन्टी स्टैंडर्ड डेविएशन है तो फिर उस हिसाब से यहाँ पे एटी वन हंड्रेड बोल देगा। चलिए ये क्वेश्चन थोड़ा सा आप लोग क्रॉस चेक कर लीजिएगा, ठीक है। मेरे अकॉर्डिंगली वेरिएंस जीरो पॉइंट एट वन आ रहा है जो कि ऑप्शन में दिया हुआ नहीं है, ठीक है। चलिए 18 है the median of a distribution is, median दिया हुआ है कितना, 33.6, मोड इज, मोड दिया हुआ है 42.5, मीन दिया हुआ है 28। मतलब यहाँ से क्या पता चल रहा है, जेड मतलब mean is less than median which is less than mode, है ना। ये कब, ये सिचुएशन किसका है, ये निगेटिव स्केप्ड का है, ठीक है। निगेटिव स्केप्ड में क्या होता है ना, जब हमारा डेटा कुछ इस प्रकार का हो, ठीक है, फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन इस प्रकार का, इसको निगेटिवली स्केप्ड बोलते हैं। अगर डेटा हमारा इस प्रकार का हो, ये पॉजिटिवली स्केप्ड होता है, ठीक है। तो यहाँ पे इस केस में mean less than median less than mode होता है, निगेटिव स्केप्ड है ये, सॉरी निगेटिव स्केप्ड, और mean greater than median greater than mode होता है, ये होता है पॉजिटिव स्केप्ड में, ठीक है, क्लियर है। तो हमारा यहाँ पे ये वाला ऑप्शन सेटिस्फाई कर रहा था, मतलब निगेटिवली स्केप्ड है, right. Next state which of the following statement not correct. Laspeyres, अभी मैंने फॉर्मूला बताया था, ये लेस्पेरे का फॉर्मूला सही है, पासेस का भी सही है, और डॉर्बिस बोले का ये भी सही है, फिशर्स का गलत है। फिशर का जो फॉर्मूला होता है वो लेस्पेरे पासेस दोनों का मल्टीप्लाई होगा, है ना, by sigma P naught Q naught into sigma P one Q one by sigma P naught Q one whole under root into hundred. ये होता है फिशर का, फिशर टेस्ट होता है, ठीक है। चलिए, which of the following can be represented by a qualitative data. देखो क्वालिटेटिव डेटा का मतलब होता है जिसको नंबर में नहीं बता सकते हैं, ठीक है। तो height of student in a class बता सकते हैं भाई, है ना, बता सकते हैं, हाइट 5 फीट है, 10 फीट है, बता सकते हैं। हैविंग और नॉट हैविंग अ कार, होना नहीं होना, ये प्रेजेंस और नॉट प्रेजेंट की बात करता है, ये क्वालिटेटिव देता है, ठीक है। तो हमारा आंसर ये होगा, ठीक है। क्वांटिटेटिव डेटा हमें पूछा था क्वालिटेटिव, तो ये क्वालिटी के रूप में रिप्रेजेंट कर सकते हैं, ये भी, ये भी क्वांटिटी के रूप में, ये भी क्वांटिटी के रूप में, बट बी नंबर जो है होना या नहीं होना क्वालिटी बता रहा है। आपके पास कार है और किसी पास कार नहीं है, तो ये होना और नहीं होना का क्वालिटी बता रहा है, एट्रीब्यूट बता रहा है, ये क्वालिटेटिव डेटा कहलाता है हमारा, ठीक है ना। तो ये था आपका आज का इंपॉर्टेंट MCQs ऑन statistics. मुझे उम्मीद है ये काफी ज्यादा आप लोगों के लिए हेल्पफुल रहा होगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आप सभी को ऑल द बेस्ट। जो बच्चे कल एग्जाम दे रहे हैं सबको ऑल द बेस्ट, एकदम आराम से एग्जाम दीजिए, बहुत बेनिफिट होगा, ठीक है। चलिए धन्यवाद।